आज का वर्दान श्रीमत द्वारां सुधा खुशी वहलके पन का अनुभव करने वाले मनमत और परमत से मुक्तभवर आये इस वर्दान का स्वरूप बने आउ शांदे भ्रकुटी के मत्थे सुन्या में जन्व पुनर जन्व के इस चक्र में मैं आनेक आत्माओं के साथ संबन्थ में आई कर्मों के प्रभाव में आई संपर्क में आई कबित्य भानवश स्वार्थवश मनमत के आधार से कर्म किये कभी पर्मत के आधार से तो कभी जन्मत और शास्त्रों की मत्थ के आधार से अपने कर्मों को विकृत कर दिया जाने अंजाने स्वयम को दुर्गती में पहुचा दिया अपनी शक्तियों को शिर्न कर दिया परंदवब संपर स्वयम परंसत्गरो श्वबाबा ने आकर मुझे श्रिम्मत दिया है अपने कर्मों को सुकर्म बनाने का मार्क दिखाया है पदद से पावन होने की यथार्थ विधी समझाई है फिलकरे स्वयम सत्गरो श्रिबाबा के श्रीमत रुपी हात को अपने सिर्पार बाबा ने मिरे मन को शुद्ध संकल्पों की समर्थ संकल्पों की शक्ती प्रदान की है व्यर्थ व्यक्त और विकल्पों से मुक्त होने की ऐसे युक्ती बताई है जो मेरा मान सदास संतश्ट इश्वरिये ज्यान रतनों के खजानों से भरपूर रहता है इतना शक्तिशाली अचल अडूल रहता है जो कोई भी हल चल इसे हिला नहीं सकती फिल करें शक्तिशाली मन की स्थिती को मैं हर पल हर कदम हर संकल्प हर कर्म करने से पूर्व चक करती हो कि क्या यह है श्रीमत प्रमाण है कहीं इसमें कोई मन मत यह परमत मिक्स तो नहीं मेरी इच्चकिंग और अटेंशन मुझे हर प्रकार के समस्याओं से मुक्त रखते है और इश्वर्य प्राप्तियों से बाबा के बरदानों से मेरे पुद्धे के छोली को इतना भरपूर बना देती है जो मैं हर पाल नैचुरल खुशी में रहती हो नप्रतेक कर्म करने के उब्रांत उस कर्म के परणाम को श्वर्य बाबा को अर्पित कर स्वयं हलकी रहती हो परभाव परिस्थिती परमत मनमत से मुक्त रहती हो स्वयं हो कर दो कर मुक्त रहती हो ादी मुक्त रहती हो जो सब्टादी हो झाल